हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने वाले हैं Rabindra nath Tagore. ये class 6 की जो apni zaban बुक है उसी का चैप्टर नंबर है 12, Rabindra nath Tagore. इसको अच्छी तरह से हम रीड करेंगे और समझने वाले हैं बच्चों। तो Rabindra nath Tagore ये बहुत बड़ी शख्सियत का नाम है। जितना आप सोचते हैं उससे कहीं गुना ये बहुत बड़ी शख्सियत माने जाते थे। रविंद्र बाबू 7 मई 1861 को कलकत्ता में पैदा हुए। आपके वालिद बुजुर्गवार महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर के 14वीं और सबसे छोटे बेटे थे। घर वाले मोहब्बत से उन्हें राबी कहते थे। तो इसमें कहा गया है कि रविंद्र बाबू का जो जन्म हुआ वो 1861 ईस्वी को कलकत्ता में हुआ और उनके वालिद जो थे वो बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे, या फिर कहें तो महर्षि, जिनका नाम था देवेंद्रनाथ टैगोर। और जो Rabindra nath Tagore थे ये अपने वालिद के 14वें बेटे थे और सबसे छोटे बेटे थे और मोहब्बत से घर वाले Rabindra nath Tagore को राबी कहा करते थे। आपके वालिद महर्षि एक सूफ़ी मनिष बुज़ुर्ग थे। उनकी सारी ज़िंदगी ईश्वर भक्ति और गरीबों की मदद करने में गुजरी। अपने ज़माने के मशहूर आलिम थे। बंगाली, संस्कृत और हिंदी के साथ साथ उर्दू और फ़ारसी ज़बानें भी अच्छी खासी जानते थे। सच्चे देशभक्त थे और शब रोज़ कौम व मुल्क की बहबूदी के फ़िक्र में लगे रहते थे। तो इस पूरे पैराग्राफ में कहा गया है हमसे कि उनके जो वालिद थे वो एक बहुत महर्षि, मतलब एक कहा जाए तो बहुत सादी ज़िंदगी गुजारने वाले इंसान थे और वो ईश्वर भक्ति में, गरीबों की मदद करने में और भी बहुत सारे नेक कामों में अपनी ज़िंदगी को गुजार दिए। उनके वालिद जो थे वो एक बहुत बड़े और मशहूर आलिम, मतलब वो जानने वाले थे, बहुत जानकार इंसान थे, जो बंगाली, संस्कृत, हिंदी के साथ साथ उर्दू और फ़ारसी ज़बानें को भी अच्छी तरह से वो जानते थे। वो एक अच्छे देशभक्त और हर रोज़ वो कौम की भलाई के लिए कुछ न कुछ काम करते रहते थे और फ़िक्र में लगे रहते थे। टैगोर के ख़ानदान में बच्चों की तालीम व तरबियत उसी मखसूस ढंग से दी जाती थी जिस पर सदियों हिंदुस्तान की तहज़ीब व तमद्दुन को फ़ख्र रहा है। सुबह सवेरे उठना, मुंह हाथ धोकर दर्शन के लिए अखाड़े पर पहुंचना, अखाड़े से निकलते ही स्कूल चले जाना। तो इसमें कहा गया है हमसे इस पूरे पैराग्राफ में कि जो टैगोर के ख़ानदान में जो तालीम तरबियत का जो ढंग था वो पुरानी तहज़ीब से बहुत मिलता जुलता था। मतलब बहुत अच्छी तरह से उनका एक रवैया होता था, कानून था उनके घर में बच्चों को पढ़ाई के लिए। वो क्या करते थे कि सुबह सवेरे उठते ही वो कुश्ती के लिए चले जाते थे, अखाड़े मतलब कसरत करने के लिए चले जाते थे। फिर वहाँ से आते ही वो स्कूल चले जाते थे। तमाम दिन स्कूल में गुजार कर से पहर को जब ये बच्चे वापस आते तो घर पर पढ़ाने वालों का सिलसिला शुरू हो जाता और रात नौ बजे उन्हें कैदियों की तरह सोने पर मजबूर कर दिया जाता। जब पूरे दिन वो स्कूल से वापस आते तो दोपहर से पहर कहते हैं किसको? दोपहर मतलब बारह, साढ़े बारह बजे ऐसे कहते हैं, एक बजे ऐसे को। तो जब वो उस वक्त स्कूल से आते थे तो आते ही यूनिफॉर्म चेंज कीजिए, फिर उसके बाद घर पे पढ़ाने वालों का सिलसिला हो, शुरू हो जाता था। और रात नौ बजे तक मतलब उन्हें कैदियों की तरह मजबूर कर दिया जाता था कि रात नौ बजे बच्चों तुमको सो ही जाना है। टैगोर बंगाल के मुमताज़ तरीन अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, मगर उस ख़ानदान में अपने बच्चों की तरबियत का ढंग भी बस नमूने का था। बच्चों के लिए न तो कीमती कपड़ों का अहतमाम था, न अच्छे अच्छे मुरगन खानों का, न ऐशो आराम का। वह तमाम सामान फराहम किया गया था जिसने आज नस्लों को बर्बाद कर दिया है। खुद टैगोर मामूली कमीज़ और पायजामा पहनते आमतौर पर स्लीपरों का एक जोड़ा मिला करता था। घर पर ज़्यादातर नंगे पांव रहते थे। इस पैराग्राफ में अगर देखा जाए तो हमसे कहा गया है कि टैगोर जो है वो बंगाल के बहुत बड़े माने जाने वाले अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन उनके जो लोग थे घर के वो बहुत ज़्यादा होशियार थे, क्योंकि वो जानते थे कि अगर बच्चों को हम अभी से छूट देने लगेंगे तो ये बड़े होकर कुछ अच्छे नहीं बन पाएंगे। इसी वजह से वो उन्हें कैदियों की तरह रखते, उन्हें विश्वास नहीं होने देते थे कि उनके पास बहुत कुछ है। उन्हें ऐसा विश्वास दिलाया जाता था वहाँ के बच्चों को, टैगोर के ख़ानदान के बच्चों को, कि उनके पास कुछ न कुछ नहीं है, उनको खुद से हासिल करना पड़ेगा। इसकी वजह से ये लोग बहुत ज़्यादा आगे बढ़े। अभी टैगोर आठ ही बरस के थे कि उनके बड़े भाई ज्योतिनाथ ने उनसे कहा, राबी तुम शेर क्यों नहीं कहते? अभी टैगोर की उम्र आठ साल की ही थी तब उनके जो बड़े भाई थे जिनका नाम था ज्योतिनाथ, उन्होंने उनसे कहा कि राबी, राबी तो Rabindra nath Tagore को ही मोहब्बत से कहते थे लोग, तुम शेर क्यों नहीं कह लेते, शेर, शेर व शायरी क्यों नहीं करते?
टैगोर ने पहली नज़म कंवल पर लिखी, मतलब कंवल मजमून पर। नज़म कैसी थी कुछ पता नहीं, लेकिन ऐसा ज़रूर था कि उसे देखकर ज्योतिनाथ की आंखों में खुशी के आंसू छलक आए। उन्होंने अपने छोटे भाई की हिम्मत बढ़ाई और सबसे पहले बंगाली बहरों के उतार चढ़ाव पर तालीम दी। टैगोर ने जो है, जो अपनी पहली नज़म वो कंवल पर लिखी थी। नज़म कैसी थी ये टैगोर को कुछ पता नहीं है, लेकिन ऐसा ज़रूर था, इतना इमोशनलिटी के साथ उन्होंने लिखा था कि जब ज्योतिनाथ ने पढ़ा तो उनकी आंखें नम आई और उन्होंने सोचा कि इनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए। टैगोर की शायरी की ये इब्तिदा थी। टैगोर अभी अभी शायरी की शुरुआत में थे। इसके बाद जब नॉर्मल स्कूल पहुंचे तो बाकायदा सुर्ख रंग की कापी पर शेर लिखने लगे। फिर उसके बाद जब वो नॉर्मल स्कूल में दाखिला कराया गया उनका, तो उन्होंने एक लाल रंग की कापी बनाई और उस पर शेर लिखने लगे। अक्सर फुर्सत के वक्त ये अपने शेर ज्योति बाबू को सुनाया करते थे। अक्सर जब इनको फुर्सत मिलता तो ये अपना शेर ज्योतिनाथ अपने बड़े भाई को सुनाते रहते थे। ज्योति जब उन्हें अपने दोस्तों से मिलाते तो हमेशा शायर की हैसियत से तारुफ कराते। ज्योति जो है जब भी वो अपने दोस्त से मिलाते अपने छोटे भाई राबी को, तो वो कहते हैं कि ये राबी शायर है, ये शेर कहता है। इस हिम्मत अफजाई का ये नतीजा निकला कि ये जल्द शायर की हैसियत से रोशनास हो गए और इसका ये नतीजा निकला कि वो बहुत जल्द ही शायर के नाम से जाने पहचाने जाने लगे। बात कुछ और आगे बढ़ी। टैगोर की शोहरत नॉर्मल स्कूल के सुपरिटेंडेंट तक पहुंची। उन्होंने टैगोर के शेर सुनकर उन्हें अपने ख़ास शागिर्दों में शामिल कर लिया। टैगोर की ज़िंदगी जिस अधूरी तालीम के दौर से गुजर रही थी वो टैगोर के ख़ानदान के लिए किसी तरह इत्मीनान बख्श न थी। मतलब टैगोर इतना लगाव उनको हो गया था शेर व शायरी से कि वो अपने पढ़ाई पर ध्यान ही नहीं दे रहे थे और ऐसी अधूरी तालीम से वो गुज़र रहे थे जो कि उनके ख़ानदान के लिए बहुत बुरा चीज़ हो सकता था। उनके ख़ानदान के रिवाज के हिसाब से ये बहुत पीछे जा रहे थे। अपने बड़े भाई ज्योतिनाथ के साथ उन्हें इंग्लिस्तान तालीम हासिल करने के लिए भेज दिया गया। फिर उनके जो बड़े भाई थे ज्योतिनाथ, उन्हीं के साथ उनको भी पढ़ने के लिए इंग्लिस्तान भेज दिया गया। ये 1877 ईस्वी की बात है। टैगोर को पहले तो एटन कॉलेज, फिर यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में दाखिल करा दिया गया। 1877 ईस्वी में उन्हें एक ईटन कॉलेज और यूनिवर्सिटी कॉलेज जो लंदन में थी वहीं पे दाखिला उनका करा, एडमिशन करा दिया गया, जहां वो कई महीने तक पढ़ते रहे। लेकिन जल्द ही उनका दिल उचाट हो गया। तास्सुब, काले गोरे का फ़र्क, ग़ुलाम और आका का इम्तियाज़, इन सब बातों को उनका दिल बर्दाश्त नहीं कर पाया और एक मरतबा फिर उन्होंने अपना सारा ध्यान शेर व शायरी और अदबी मशग़लों की तरफ लगा दिया। उस ज़माने में उन्होंने नज़्म से ज़्यादा नसर लिखने की कोशिश की।
तो अगर हम बात करें तो जब वो उनका दाखिला करा दिया गया, कुछ महीनों तक वहाँ तक पढ़ते ही रहे, लेकिन उनका दिल उचाट हो गया, क्योंकि जो है काले गोरे का फ़र्क, वो जो नहीं कहते हैं सीनियर और जूनियर, इन सब का फ़र्क, इन सब की वजह से उनका दिल बहुत उचाट हो गया था और उनका मन वहाँ पे नहीं लग रहा था पढ़ने में। फिर उन्होंने शेर व शायरी के तरफ अपना ध्यान किया और उन्होंने उस ज़माने में नज़म से ज़्यादा नसर लिखी थी। इंग्लिस्तान में कुछ दिन ठहरने के बाद जैसे गए थे वैसे वापस आए, कोई डिग्री साथ न लाए। ख़ानदान के लोग नाराज़ थे, इसलिए उनको हुक्म मिला कि शीलदान पहुंचकर जागीर का इंतज़ाम करें। जब वो इंग्लिस्तान से आए तो उनके पास कोई डिग्री नहीं थी, वो इसी तरह आ गए थे। तो ये उनके ख़ानदान के लिए एक बहुत बुरी बात थी, इसी वजह से उनके ख़ानदान के लोग नाराज़ भी हुए और उनको कहा गया कि आप शीलदान चले जाइए और वहाँ पर जो जागीर है उसकी देखभाल कीजिए। यहाँ उन्हें पहली बार इस हिंदुस्तान की गरीबी और इफलास गांव वालों की भलमनसाहट और इंसानियत को गहरी नज़र से देखने का मौका मिला। यहाँ उन्हें गरीब का, काश्तकारों की सादा ज़िंदगी से साबका पड़ा। यहाँ वो गरीबों और मज़दूरों के दुख दर्द में शरीक रहे और जागीर का इंतज़ाम इतना अच्छा किया कि सभी मुतमईन हो गए। यहाँ उनकी शायरी को नई ज़िंदगी मिली। उनके बहुत से डरामे और गीतों के मजमुए इसी शीलदान के पैदावार हैं। जब उनको शीलदान भेज दिया गया तो जब वहाँ पे वो गए तो उनको पहली बार ये पता चला कि हिंदुस्तान में गरीबी, मुफलिसी और गाँव वालों के साथ जब वो रहे तो उनकी इंसानियत, उनकी मोहब्बत, ये सब चीज़ें उन्होंने देखा। जो आ, हमारे किसान लोग थे वो कितनी सादा ज़िंदगी गुजारते हैं और एक साथ रहते हैं। गरीबों मज़दूरों के दुख दर्द को भी देखा और उनमें शरीक भी हुए और उन सब के साथ मिलकर जागीर का इतना अच्छा इंतज़ाम किया कि घर वाले मुतमईन हो गए और उनसे खुश भी रहते थे। और इसी शीलदान में उनकी शायरी को एक नई ज़िंदगी में मिली थी और बहुत सारे उनके डरामे, गीते, गीतों के मजमुए जो हैं इसी शीलदान में पैदा हुए थे, मतलब इसी शीलदान की वजह से बने थे। टैगोर को मौसीकी से भी कुदरती लगाव था। आपने बचपन से मौसीकी के बाकायदा तालीम हासिल की। उन्होंने न सिर्फ गीत लिखे बल्कि उन्हें दिलकश धुनों पर गाकर सुनाया। उन्होंने अपने गीतों की धुनें खुद बनाई। यहाँ पर कहा गया है बच्चों, मौसीकी गाने को कहते हैं। जो है टैगोर को गाने गानों से भी कुदरती लगाव था, बल्कि बचपन में जब वो थे तो उन्होंने मौसीकी पर मतलब गानों पर तालीम भी हासिल की थी एक मखसूस। उन्होंने न सिर्फ गीत लिखे बल्कि उन सब गीतों को एक दिलकश मतलब बहुत अच्छे धुन में गाकर भी सुनाया और उनकी गीतें की जो धुन थी उन्होंने खुद बनाया था।
उनकी बनाई हुई धुनें रफ्ता रफ्ता बंगाल के सबसे ज़्यादा मकबूल संगीत बन गई। उन्होंने जो धुन बनाई थी गीतों की, वो धीरे धीरे बंगाल की सबसे ज़्यादा पसंद करी जाने वाली संगीत बन गई। उन्हें रविंद्र संगीत का नाम दिया गया और उन सब धुनों का कहा गया रविंद्र संगीत। बंगाल की मौसीकी में रविंद्र संगीत को एक अहम मकाम हासिल है और बंगाल के जो है वो गानों में, गीतों में जो जो रविंद्र ने संगीत के जो धुन बनाए थे, उन सबको एक अहम मकाम हासिल है आज। टैगोर की एक और बात सुनकर आपको बड़ा अचंभा होगा, उन्होंने साठ साल से ज़्यादा की उम्र में मुसव्वरी सीखी। मुसव्वरी कहते हैं पेंटिंग करना, तस्वीर बनाना, उसी को मुसव्वरी कहते हैं। उन्होंने साठ साल जब उनका उम्र पार हो चुका था तब उन्होंने पेंटिंग सीखी। भला इतनी उम्र को पहुंचकर इंसान किसी नए फ़न को तो क्या सीखता है, अपने उस फ़न से भी उकता जाता है जिसका वह माहिर होता है। कहा गया है कि इतने सालों की उम्र में अगर कोई इंसान किसी चीज़ में माहिर होता है, उसमें भी वो उकताने लगता है, लेकिन टैगोर ने उस साल में एक नई फ़न सीखा, ये एक बहुत ही ख़ास बात है। लेकिन टैगोर ने उम्र के इसी हिस्से में एक नए फ़न को सीखा, पूरी तवज्जो और मेहनत से सीखा और अभी उसे सीखे हुए दस बारह साल भी न हुए थे कि मुसव्वरी के माहिरों ने उन्हें मुसव्वरी के पैगंबर का दर्जा दे दिया। अभी उनको ये मुसव्वरी सीखे हुए दस बारह साल भी नहीं हुए थे कि उनको बहुत बड़ा पेंटर कहा जाने लगा। टैगोर की तस्वीरें ज़्यादातर कुदरती मनाजिर पर हैं, जंगल के जानवरों पर हैं और परिंदों पर हैं। उन तस्वीरों की तादाद लगभग तीन हज़ार है। टैगोर ने जो पेंटिंग्स बनाई थी वो बहुत ज़्यादा वो कुदरती मनाज़र पर, मतलब कुदरती चीज़ों पर, जैसे पेड़ पौधे, जंगल, नदियाँ, बहारें, इन सब चीज़ों पर ज़्यादा उन्होंने फोकस किया और पेंटिंग्स बनाई जो कि लगभग तीन हज़ार के करीब मौजूद है आज मार्केट में। टैगोर हिंदुस्तान के नहीं, दुनिया के बहुत बड़े शायर थे, बहुत बड़े संगीतकार थे, बहुत बड़े मुसव्विर थे। सब बातों के साथ साथ इंसान भी थे, बहुत बड़े इंसान, जिससे मिलते बराबरी से मिलते, बहुत अखलाक से मिलते, जिस किसी से मिलते उसकी हैसियत के मुताबिक बातें करते। टैगोर जो है वो हिंदुस्तान के नहीं बल्कि दुनिया के बहुत बड़े शायर थे, बहुत बड़े संगीतकार थे, बहुत बड़े गाना गाने में भी गीत गाने वाले थे और बहुत बड़े पेंटिंग थे, पेंटर थे।
इन सब बातों के साथ साथ वो एक बहुत अच्छे इंसान भी थे। एक होता है ना कि इंसान के अंदर बहुत सारे गुण होते हैं तो वो घमंडी होता है, लेकिन ऐसा इनके साथ बिल्कुल भी नहीं था। ये बहुत बड़े इंसान माने जाते थे, जिससे भी मिलते बराबरी से मिलते, ये नहीं कहते कि ये कमज़ोर है तो मैं इससे बात नहीं करूँगा, ये गरीब है तो ये इसको साइड करो, ऐसी बात नहीं थी उनमें। उनका जो अखलाक था, बिहेवियर था, वो बहुत ही एक उम्दा तरीके का बिहेवियर था उनका। उन्होंने एक ज़मींदार या जागीरदार के घर में आँख खोली थी। उनकी जो पैदाइश हुई थी वो एक ज़मींदार या फिर कहें तो जागीरदार के घर में हुई थी, लेकिन उनकी सादा ज़िंदगी काबिल रश्क थी। लेकिन जो उनकी सादा ज़िंदगी थी वो देखने के काबिल थी, मतलब बहुत अच्छी थी कही जाए तो। सादा लिबास पहनते थे, खाने में किसी किस्म का तकल्लुफ़ नहीं, हमेशा सादा ग़िज़ा खाते थे। अपने शागिर्दों को भी यही मशवरा देते थे, सादा और कुदरती उसूलों पर ज़िंदगी बसर करो। उनका जो था लिबास वो बहुत ही सादा पहनते थे, ज़्यादा जीट जॉट में नहीं रहते थे। खाने की कि कैसा भी खाना मिल जाए खुशी से खा लेते थे। सादी ग़िज़ा मतलब ज़्यादा पुलाव गोश्त इन सब चीज़ों पर उनका ध्यान नहीं जाता था। और उन अपने उनके जो स्टूडेंट्स थे उनको ये राय भी देते थे कि जो है अपनी ज़िंदगी सादा और कुदरती उसूलों पर जियो, बसर करो। टैगोर को उस्ताद की हैसियत से बहुत ऊंचा मकाम हासिल है। हिंदुस्तान के पुराने ऋषियों की तरह उन्होंने हमारे लिए एक लाजवाल तरका छोड़ा है और वह है शांति निकेतन। टैगोर को जो है इन सब चीज़ों के बजाय एक और बहुत ऊंचा मकाम हासिल है, जिसे कहा जाए तो वो एक बहुत अच्छे टीचर माने जाते थे। हिंदुस्तान के जो पुराने ऋषि लोग थे वो कुछ आश्रम छोड़कर चले जाते थे और उन आश्रम में आज बहुत बड़े बड़े शूरवीर लोग रहते हैं। और इसी तरह जिस तरह वो लोग आश्रम छोड़कर जाते थे, उसी तरह हमारे Rabindra nath Tagore ने भी हमारे लिए एक लाजवाल तरका छोड़ा। लाजवाल कहते हैं जो कभी ख़त्म ना हो, वो ऐसा तरका छोड़ा है जिसका नाम है शांति निकेतन। उन्होंने कलकत्ता से 90 मील के फासले पर एक छोटे से स्कूल की बुनियाद डाली। कलकत्ता के 90 मील की दूरी पर एक छोटे से स्कूल की उन्होंने बुनियाद रखी, मतलब तामीर करने की सोची। यहाँ बच्चों को मुफ्त तालीम दी जाती थी और वहाँ पर बच्चों को जो है वो फ्री में सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाती थी। उस स्कूल को चलाने में उन्हें बड़ी माली दुश्वारियों का सामना करना पड़ा। उस स्कूल को चलाने में, क्योंकि फ्री था ना, इसकी वजह से उनको चलाने में बहुत सारी दुश्वारियों का सामना करना पड़ा। पूरी का घर बेचा, बीवी के जेवरात फ़रोख्त किए और थोड़ी बहुत इमदाद बाहर से हासिल की। मतलब जिस घर में रहते थे उसको भी उन्होंने बेच दिया, बीवी के जो जेवरात थे उन्हें भी बेच दिया, थोड़ी बहुत मदद बाहर से लोगों से भी चंदा करके हासिल की थी।
खुदा खुदा करके उसे ईश्वर, उसे विश्व भारती की शक्ल दी और अब उस इदारे को यूनिवर्सिटी का दर्जा हासिल है। लेकिन धीरे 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 चलाते चलाते उन्होंने उस शांति निकेतन को विश्व विश्व भारती की शक्ल दे दी। मतलब वो शांति निकेतन छोटा सा स्कूल आज विश्व भारती यूनिवर्सिटी के नाम से जाना जाता है। लाफानी शाहकार गीतांजलि का खालिक और कौमी तराना का जन्मदाता सात अगस्त 1941 ईस्वी को इस दुनिया से रुखसत हो गया। ये सब उनकी उनकी बड़ाई के लिए ये सब चीज़ें कही गई हैं। और उन्होंने जो है हमारे देश का जो गीत है उन्होंने ही लिखा था। और उनकी वफ़ात मतलब उनका इंतकाल हो गया सात अगस्त 1941 ईस्वी को। अर्थी के साथ कई मील लंबा जुलूस था। उस जुलूस में हिंदू भी थे, मुसलमान भी थे, ईसाई भी थे और सिख भी थे। दूसरे मुल्कों के वह लोग भी थे जो कलकत्ता में रहते थे और ये सब शायर आज़म की आखिरी दर्शन के लिए बेताब थे, बेकरार थे। जब उनकी अर्थी उठी थी तो उनकी अर्थी के पीछे मुसलमान भी थे, ईसाई भी थे, सिख भी थे और दूसरे मुल्क के भी लोग थे जो कलकत्ता में रहते थे। और ये सब शायर आज़म कहा है, बहुत बड़े जो शायर माने जाते थे, बल्कि हर चीज़ में वो बड़े थे, लेकिन शायर बहुत उन्होंने कही, बहुत ज़्यादा उनको इसमें शोहरत मिली, इसी वजह से यहीं पर शायर आज़म कहा गया है। तो ये सब आखिरी दर्शन के लिए बेताब थे, बेकरार थे। तो यहीं पर हमारा चैप्टर ख़त्म होता है, जिसे लिखा है मौलवी अब्दुल हक ने। तो बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.